बिस्मिल्लाहिरोह्मानिरोहीम, अस्सलामु आलेकुम, आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर बारा, मेरा गाउं, मेरा गर, इमला, मेरा गाउं एक मसाली गाउं है, मेरा गाउं दिहाती जिन्दगी की बरपूर जलग पेश करता है, मेरे गाउं में ईद का तहवार भी मेले की तरह होता है, सब लोग खुले मिदान में ईद की नमास अदार करते हैं, शादि की तक्रीब अमूमन दिन के वक्त होती है, इसके पाद हम पढ़ेंगे उर्दुबे से ग्राइमर, इसम, इसम किसे कहते हैं, या इसम की तारीफ लिखें, किसी शक्स, जगा या चीज के नाम को इसम कहते हैं, मसलन, आमना, लहौर, किताब, जैसे आपका नाम है मर्यम, मर्यम, तो मर्यम क्या है, इसम है, आपके बाई का नाम है एहमद, तो एहमद क्या है, इसम है, इसम की अकसाम, इसम की दो अपसाम हैं इसमे मार्फा और इसमे नक्रा आज हम इसमे मार्फा पुढ़ते हैं वो इसम जो किसी खास शर्ष जगा या चीज के नाम को जाहर करे उसे इसमे मार्फा कहते हैं मसलल लामा इकबाल कुरान पाक लहौर ये क्या है इसमे मार्फा है लामा इकबाल इसमे मार्फा है ये एक खास नाम है कुरान पाक एक खास किताब है उसका नाम है इसमे मार्फा है लहौर एक खास जगा का नाम है इसलिए इसमे मार्फा है जैसे हम कोई जुम्रा लेते हैं इलामा इकबाल बहुत बड़े शायर थे ये एक मुकमल जुम्रा है इसमें आप देखें कि इसमें मार्फा क्या है लामा इकबाल इसमें मार्फा है इसके अलबा पाकिस्तान दिन राग तरकी कर रहा है इस जुम्ले में देखे कि इसमे मारफा क्या है पाकिस्तान पाकिस्तान इसमे मारफा है हम लहौर में रहते हैं आप इस जुम्ले में देखे कि हम लहौर में रहते हैं देखे इस जुम्ले में इसमे मारफा कौन सा है लहौर लहौर इसमे मारफा है डाइरी देखिए इमला इमला आपने अच्सी तरह से ट्यार करनी है फिर आपने वालदें से कहें कि वो आपको लिखवाएं एक एक जुम्ला करके लिखवाएं इससन की तरीफ आपने याद करनी है इसमें मारफा की तरीफ याद करनी है और लिखनी है अलाव वेस्